Hello everyone, welcome back to Learnolet. तो फाइनली engineering के एडमिशंस के लिए जो कैप राउंड्स होते हैं उसके लिए जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। तो आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है Step by step हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। डॉक्यूमेंट्स को कैसे अपलोड करना है, then जो आपका वेरिफिकेशन मोड है उसको कैसे चूज करना है, फिजिकल वेरिफिकेशन, ऑनलाइन वेरिफिकेशन आपको कैसे करना है, ठीक है। उसके बाद आपको आपका फोटो कैसे अपलोड करना है, सिग्नेचर कैसे अपलोड करना है, सारा प्रोसेस, हर स्टेप्स ए टू जेड सारे स्टेप्स हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो प्रॉपर सारे स्टेप जो होंगे वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि ऐसा ही क्वालिटी कंटेंट आपको हमेशा मिलता रहे। पूरा आपका engineering का admission counselling absolutely free of cost आपको इस चैनल के ऊपर मिलने वाला है। तो उस वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तभी आएंगे जब चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो, ठीक है। Scholarships के ऊपर भी मैं वीडियो अपलोड करने वाला हूँ। Engineering के लिए ऐसे कौन से Scholarships है, ओके, गवर्नमेंट एंड प्राइवेट दोनों, तो उसका नोटिफिकेशन आपको तभी आएगा जब आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे, ठीक है। सो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको आना है सीईटी सेल के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, that is C E T cell dot maha C E T dot O R G. इस वेबसाइट के ऊपर आने के बाद यहाँ पर ऊपर आपको जो एडमिशन प्रोसेस एकेडमिक ईयर 2024-25 का जो ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो कैप का जो पोर्टल है कैप 2024-25 का वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो टेक्निकल एजुकेशन के अंदर आपको यहाँ पर नीचे जब स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट के कोर्सेज में आपको बी बी टेक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ। सो यहाँ पर आप देख सकते हो बी बी टेक का ऑप्शन है, उसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो मेन पोर्टल है ये पोर्टल ओपन होता है। अब आपका जो एडमिशन का प्रोसेस है, पूरा एडमिशन का प्रोसेस वो इस पोर्टल के ऊपर होने वाला है, कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस, ठीक है। cap round सारे, cap round 1, cap round 2, cap round 3, ठीक है, फ्रीज, बेटरमेंट सारे जो होगा ना, सारा प्रोसेस आपका इस पोर्टल के ऊपर होने वाला है। तो सिंपली यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, एक है न्यू रजिस्ट्रेशन, एक है ऑलरेडी रजिस्टर्ड। सो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना है। आप बोलोगे कि हमने ऑलरेडी रजिस्टर किया था, तो आपने वो सीईटी के लिए किया था, mht-CET के लिए वो रजिस्टर किया था, बट एडमिशन के लिए आपको सेपरेट रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। तो सिंपली न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर आपको क्लिक करना है। न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा और आपको ये पूछेगा have you appeared for PCM MHT CET, मतलब आपने mht-CET दिया है क्या पीसीएम से। यस करोगे तो यहाँ पर आपका पीसीएम का mht-CET 2024 का जो एप्लीकेशन नंबर है वो यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा। अब application number and roll number दोनों अलग अलग है। आपका जो हॉल टिकट है ना, उस हॉल टिकट के ऊपर आपका एप्लीकेशन नंबर भी है एंड आपका रोल नंबर भी है। ध्यान रखना, काफी स्टूडेंट्स यहाँ पर गलती करते हैं कि एप्लीकेशन नंबर और रोल नंबर में फर्क नहीं पहचान पाते, ठीक है। तो सिंपली आपका जो हॉल टिकट है ना, हॉल टिकट के ऊपर आपको चेक करना है आपका एप्लीकेशन नंबर क्या है एंड आपका रोल नंबर क्या है, वो यहाँ पर एंटर करना है। आपका एप्लीकेशन नंबर, आपका रोल नंबर एंड आपकी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है। वो करने के बाद चेक पीसीएम सीईटी डिटेल्स, इसके ऊपर आप जब क्लिक करोगे तो आपका जो सारे PCM physics, chemistry and maths के जो स्कोर्स है वो यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। सपोज करो कि आपने पीसीएम का सीईटी नहीं दिया है, आप जेई थ्रू आप एडमिशन लेना चाहते हो, तो सिंपल यहाँ पर नो के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको पूछेगा कि पीसीबी का सीईटी दिया है क्या, तो यहाँ पर मैं नो करता हूँ, नहीं तो जेई तो दिया होगा। तो आपको ये पूछेगा कि have you appeared for JEE mains तो जी आपने दिया है क्या, तो यस अगर आप क्लिक करोगे तो यस सिलेक्ट करने के बाद उसके जो डिटेल्स होंगे वो यहाँ पर आपको फिलअप करने होंगे। तो यहाँ पर सिंपली मैं नो सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर इसको यस सिलेक्ट करके जो आपका एप्लीकेशन नंबर है एंड रोल नंबर है एंड डेट ऑफ बर्थ है उसको एंटर करके चेक पीसीएम डिटेल्स के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है। ये सारा मैं फिलअप करता हूँ। ओके गाइस, तो यहाँ पर आप देख सकते हो चेक डिटेल्स को मैंने चेक किया है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने जो कैंडिडेट का नेम है एंड उसके बाद उसको कितने परसेंटाइल मिले हैं वो यहाँ पर डिस्प्ले होता है। ओके, ये आपके लिए मैं डमी फॉर्म क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। प्रॉपर इन्फॉर्मेशन आपको मिले, proper step by step process क्या है वो आपको समझ में आ जाए, इसलिए मैं डमी फॉर्म के लिए फिलअप करके शो कर रहा हूँ, ठीक है। सो ये सारा एंटर करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहा है ना, I have read all the important instructions, यहाँ पर नीचे इंस्ट्रक्शन दिए देखो, ये सारे इंस्ट्रक्शंस को आपको सही से रीड करना है। रीड करने के बाद यहाँ पर आपको टिक करना है, चेक बॉक्स को क्लिक करना है। ओके, उसके बाद यहाँ पर सेव एंड प्रोसीड का जो ऑप्शन दिख रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे उसके ऊपर आप क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर पर्सनल डिटेल जो है कैंडिडेट के जो पर्सनल डिटेल्स है वो यहाँ पर एंटर करने हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ से शुरू होता है गाइस, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अगर आपने मिस्टेक किया तो एडमिशन के टाइम पर आपको प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकता है। तो यहाँ से वीडियो को एकदम सही से देखो, प्रॉपर सीरियस होकर देखो, क्योंकि यहाँ पर मिस्टेक नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर कैंडिडेट का फुल नेम डालना है। अब फुल नेम कैसे डालना है, स्टूडेंट्स का डाउट होता है, पहले सर नेम डालना है, उसके बाद मेरा नेम डालना है, उसके बाद फादर नेम क्या, जो आपके मार्कशीट के ऊपर है, ठीक है, आपके जो क्लास ट्वेल्थ के मार्कशीट के ऊपर है, बारावीच्या गुणपत्रिकेवर जैसे आहे, ठीक है, वैसा आपको जो है वो यहाँ पर आपका नेम डालना है। आपके ट्वेल्थ के मार्कशीट पर जैसा सीक्वेंस में है, जैसा आपका नाम है, सेम नाम आपको जो है वो यहाँ पर एंटर करना है, ठीक है। सो यहाँ पर वो स्टूडेंट का नाम यहाँ पर मैंने डमी एंटर किया है। उसके बाद फादर का नेम आपको एंटर करना है, फादर का सिर्फ नेम एंटर करना है। कुछ स्टूडेंट का डाउट होता है, फादर का नेम मीन्स फादर का नेम एंड सरनेम एंटर करना है क्या, नहीं, सिर्फ फादर का नेम बोला है तो फादर का नेम एंटर करना है। उसके बाद आईचे नाव, ठीक है, मदर का नेम यहाँ पर आपको एंटर करना है, सारा कैपिटल में आपको जो है वो एंटर करना रहेगा, ठीक है। Then आपको जो आपका जेंडर है वो सिलेक्ट करना है, मेल फीमेल जो और जो भी ऑप्शन होगा वो सिलेक्ट करना रहेगा। यहाँ पर हमने मेल जो है वो सिलेक्ट किया है। उसके बाद आपको जो जेंडर है वो कंफर्म करने को पूछेगा, तो अगेन जो होगा आपको जो भी आपका जेंडर होगा वो कंफर्म करना रहेगा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो भी इंपॉर्टेंट होती है, वो आपको सही से फिलअप करनी है। सो यहाँ पर आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो फिलअप करनी है। वो करने के बाद अगेन आपको confirm date of birth confirm करनी है, तो अगेन आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी, ठीक है। उसके बाद आपका जो रिलीजन है, आपका जो धर्म है वो पूछेगा, तो यहाँ पर मैंने हिंदू जो है वो सिलेक्ट किया है। उसके बाद रीजन, प्रदेश जो है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है, रूरल एरिया से हो कि अर्बन एरिया से हो। अगर गांव से होंगे तो रूरल एरिया सिलेक्ट करो, अगर सिटी से बिलोंग करते हो तो अर्बन एरिया सिलेक्ट करो, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर एनुअल फैमिली इनकम, वार्षिक कौटुंबिक उत्पन्न, आपको जो है आपका फैमिली का एनुअल इनकम जितना भी है वो ड्रॉप डाउन के अंदर आपको सिलेक्ट करना है। याद रखना, आप E W S, E B C के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपका जो फैमिली इनकम है वो 8 लाख से कम होना चाहिए, ठीक है। वार्षिक उत्पन्न तुमचं 8 लाखाच्या आत पाहिजे जर तुम्ही ई डब्ल्यू एस किंवा ई बी सी ह्या स्कॉलरशिपचा भविष्यामध्ये बेनिफिट घेणार असाल तर, ठीक है। सो आपका जो फैमिली इनकम है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। आपके पास एनुअल इनकम सर्टिफिकेट है वो भी होना चाहिए, वो भी 2025 तक वैलिड होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको आपकी मदर टंग जो है, मातृभाषा जो है वो सिलेक्ट करनी है, तो यहाँ पर मैंने मराठी सिलेक्ट किया है। उसके बाद नेशनैलिटी, तो यहाँ पर मैंने इंडिया सिलेक्ट किया है। उसके बाद आपको जो है वो कम्युनिकेशन डिटेल्स, मतलब आपके जो एड्रेस है वो फिलअप करना है। Address line 1, address line 2, address line 3 fill up करनी है। जो आपके आधार कार्ड पर आपका एड्रेस है वो आपको यहाँ पर सिंपली फिलअप करना है, ठीक है। सो इसको हम फिलअप करते हैं, then आगे प्रोसीड करते हैं, ओके। सो वो सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर एड्रेस जो होगा वो आपको सिलेक्ट करना होगा। आपका जो एड्रेस है वो यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। आधार कार्ड के ऊपर जो एड्रेस है वो एंटर करो सिंपली। उसके बाद राज्य, स्टेट सिलेक्ट करो महाराष्ट्र जो भी आपका होगा। उसके बाद यहाँ पर मैंने जिला सिलेक्ट किया है मुंबई। देन तालुका भी आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना रहेगा। उसके बाद आपका जो गाँव है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है, ओके। सारा डिटेल्स आपको आपके आधार कार्ड के ऊपर मिल जाएगा। देन पिन कोड जो होगा आपका एरिया का वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। टेलीफोन नंबर कंपलसरी नहीं है, उसको छोड़ सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है, ठीक है। एंड यहाँ पर आपको ईमेल आईडी एंटर करना है, ठीक है। Mobile number and email ID आपको यहाँ पर एंटर करना है। याद रखना मोबाइल नंबर आपको ऐसा एंटर करना है जो नंबर एक्टिव हो, ठीक है, क्योंकि सारा ओटीपी वगैरह उस नंबर के ऊपर आने वाला है। सारा जो नोटिफिकेशन होगा आपका cap rounds के रिलेटेड, आपके एडमिशन रिलेटेड, वो सारा आपका आएगा उस नंबर के ऊपर। वो नंबर एक्टिव होना चाहिए, ठीक है। तो नंबर आपको वही डालना है जो एक्टिव नंबर हो, वो चालू हो, जिसके ऊपर मैसेजेस आते हो, जिसके ऊपर ओटीपीज आते हो, ओके, वो यहाँ पर आपको डालना है। उसके बाद आपको ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी भी सेम याद रखना, एक्टिव ईमेल आईडी होनी चाहिए। जो ईमेल आईडी आपके मोबाइल के अंदर लॉगिन है वही आपको यहाँ पर ऐड करनी है, ठीक है। वो होने के बाद सिंपली नेक्स्ट प्रोसेस आपका क्या रहेगा, तो यहाँ पर आपको जो होगा वो मोबाइल नंबर एंटर करना पड़ेगा, जो कि यहाँ पर मैंने हाइड किया है। उसके बाद ईमेल आईडी आपको एंटर करनी पड़ेगी। अब यहाँ पर आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा कि एक पासवर्ड आपको क्रिएट करना है। आप आपके एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन के लिए आपको खुद एक पासवर्ड आपको देना पड़ता है कि जब आप लॉगिन करो तो लॉगिन करते समय आपको पासवर्ड एंटर करना पड़े, तो एक पासवर्ड आपको यहाँ पर बनाना पड़ता है। तो यहाँ पर आपको उस पासवर्ड को एंटर करना है, जो आपको पासवर्ड बनाना है वो एंटर करो, खुद का पासवर्ड क्रिएट करके यहाँ पर आपको डालना है। उसके बाद वही पासवर्ड अगेन आपको एंटर करना है। याद रखना जो पासवर्ड यहाँ पर आपने एंटर किया है उसको नोट डाउन करके रखो या फिर मोबाइल में सेव करके रखो, क्योंकि बाद में आपको प्रॉब्लम ना आए, ठीक है, ओके। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा जो है वो एंटर करना है। यहाँ पर जो नीचे कोड दिख रहा है ना फोर टी सी यू पी, वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। आपके लिए अलग कोड हो सकता है, हर टाइम अलग अलग कोड यहाँ पर आता है, ठीक है। हर सेकेंड अगर आप इस रिफ्रेश के ऊपर क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर अलग कोड आएगा, ठीक, ठीक है। तो कोड अलग अलग आता रहता है। तो ये होने के बाद सिंपली सेव एंड प्रोसीड इस बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है, सेव एंड प्रोसीड।
ठीक है। वो करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर आपने डाला है ना उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, ठीक है। वो ओटीपी को यहाँ पर आपको एंटर करना है। ओटीपी यहाँ पर डालने के बाद अगेन वेरीफाई ओटीपी इस बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप वेरीफाई ओटीपी इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपका जो एक एप्लीकेशन आईडी है वो जनरेट हो जाएगा। अब ये जो एप्लीकेशन आईडी जनरेट हुआ है वो इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारा एडमिशन प्रोसेस आपका इस एप्लीकेशन आईडी से होने वाला है। तो इसका एक फोटो निकाल के रखना, इसका एक स्क्रीनशॉट निकाल के रखना, क्योंकि ये एप्लीकेशन आईडी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए, ठीक है। अब यहाँ पर मेरा ई एन टू थ्री आया है, आपका ई एन टू फोर और कुछ भी नंबर आया होगा, ठीक है। तो आपका ई एन ट्वेंटी फोर होगा, यहाँ पर मेरा ई एन ट्वेंटी थ्री है, ठीक है। सो आपका ट्वेंटी फोर होना चाहिए, ओके। उसके बाद proceed to complete application form. अब आपका एप्लीकेशन आईडी जनरेट हुआ है, उसका फोटो निकाल लिया आपने। अब उसके बाद कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म के ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आपका एप्लीकेशन आईडी डालना पड़ेगा। वो एप्लीकेशन आईडी यहाँ पर आपको एंटर करना है, ई एन टू फोर जो भी होगा आपका। उसके बाद पासवर्ड एंटर करना है, तो जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था ना वो पासवर्ड यहाँ पर आपको एंटर करना है। वो करने के बाद अगेन जो ऊपर कैप्चा दिख रहा है उसको नीचे एंटर करना रहेगा एंड सिंपली साइन इन इस बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे साइन इन बटन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करने के लिए। मैंने आपको बता दिया आप डॉक्यूमेंट्स दो टाइप से वेरीफाई कर सकते हो। एक है ऑनलाइन वेरीफाई करना चाहते हो आप डॉक्यूमेंट्स को, एक है फिजिकल मतलब ऑफलाइन करना चाहते हो। तो डॉक्यूमेंट्स को अगर आपको ऑनलाइन वेरीफाई करना है, मतलब जो आपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं उसको ऑनलाइन वेरिफिकेशन करना है, आपको वहां जाना नहीं है, आपको ऑनलाइन ही सब कुछ करना है, तो ई स्क्रूटिनिटी मोड का जो ऑप्शन है उसको आपको सिलेक्ट करना है। अगर आपको ऑफलाइन जाके जो है वो डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने हैं तो फिजिकल स्क्रूटिनिटी इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ई स्क्रूटिनिटी मोड सिलेक्ट करो, मतलब ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करो। वैसे आपकी मर्जी है, आप फिजिकल वेरिफिकेशन भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं ई स्क्रूटिनिटी मोड इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस हो जाएगा ओपन। तो सिंपली तो ये सारे स्टेप्स रहेंगे। हमारा रजिस्ट्रेशन का जो स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है। रजिस्ट्रेशन का स्टेप होने के बाद नेक्स्ट स्टेप रहेगा fill the candidates type. Candidate का कौन सा टाइप है टाइप है वो हमको फिलअप करना रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस रहेगा fill the home university and category details. तो होम यूनिवर्सिटी एंड कैटेगरी के जो डिटेल्स होंगे ओबीसी वगैरह वो सब हमको यहाँ पर फिलअप करने रहेंगे। उसके बाद फिल स्पेशल रिजर्वेशन डिटेल्स, अगर कोई स्पेशल रिजर्वेशन होगा जैसा पीडब्ल्यूडी या फिर डिफेंस, वो यहाँ पर हमको फिलअप करना रहेगा। देन स्टेप नंबर फाइव है fill qualification details, class tenth class twelfth के मार्क्स बोर्ड वो सब यहाँ पर आपको फिलअप करना रहेगा। अगर आपने जेई मेंस दिया होगा तो उसका डिटेल्स यहाँ पर फिलअप करना रहेगा, नहीं दिया है तो उसको स्किप करना होगा आपको। उसके बाद स्टेप नंबर सेवन होगा आपको फोटोग्राफ, खुद का photograph, passport size photo and signature जो होगा वो यहाँ पर अपलोड करना रहेगा। उसके बाद स्टेप नंबर एट होगा अपलोड रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स। जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होंगे वो यहाँ पर आपको सारे अपलोड करने होंगे। एंड लास्ट आपको यहाँ पर आपको पेमेंट करना होगा, पे एप्लीकेशन फी। अब एप्लीकेशन फी सबके लिए नहीं है, जिन्होंने MHT-CET 2024 का जो एग्जाम है पीसीएम का वो दिया है उनको कोई भी फी पे नहीं करना है, उनको जीरो रुपीज पे करना है, एक भी रुपए उनको पे नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि सीईटी के टाइम पर आपने ऑलरेडी फी पे किया था। सो सिंपली ये सारे प्रोसेस हमको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप परफॉर्म करने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिल कैंडिडेट्स टाइप डिटेल से। तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका जो कैंडिडेट टाइप है वो सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर बहुत सारे टाइप्स है, type A, type B, type C, type D. तो यहाँ पर आपको सारे डिटेल्स चेक करने हैं कि आप कौन से टाइप में आते हो। अगर यहाँ पर आप देख सकते हो candidate passing SSC and also HSC और diploma from the institute in Maharashtra. अगर आपने महाराष्ट्र से class tenth and class twelfth pass किया है या फिर डिप्लोमा पास किया है, and candidate who has domicile of Maharashtra, आपके पास महाराष्ट्र का डोमिसाइल भी होना चाहिए और अपने क्लास टेंथ एंड क्लास ट्वेल्थ अपने महाराष्ट्र से होनी चाहिए आपकी, ठीक है। ओके, सो आप टाइप ए में आते हो, महाराष्ट्र टाइप ए। ऐसे बाकी की भी आप देख सकते हो, candidate who does not fall in type A above but who father and mother domicile in Maharashtra. तो जो कैंडिडेट है वो टाइप ए में नहीं आता बट उसके जो फादर या फिर मदर है वो डोमिसाइल इन महाराष्ट्र है, तो टाइप बी आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो सारे इंस्ट्रक्शंस रीड करो एंड जो आपको सुटेबल है, राइट है, तो वो कैंडिडेट टाइप आपको सिलेक्ट करना है। एंड मोस्टली जो स्टूडेंट होंगे उनके जो टाइप होगा वो महाराष्ट्र टाइप ए होगा, ठीक है, क्योंकि उनका डोमिसाइल महाराष्ट्र में होगा एंड उन्होंने class tenth and class twelfth Maharashtra से पास किया होगा, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट प्रोसेस आता है। हमने तो यहाँ पर आपका जो है टाइप सिलेक्ट किया है। अब टाइप सिलेक्ट करने के बाद सेकंड है home university and category details. आपकी जो होम यूनिवर्सिटी है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करनी है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, आपने जो आपका क्लास टेंथ है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट से पास किया है, उमेदवाराने दहावी उत्तीर्ण केलेले जिल्हा निवडा। ओके, आपका जो क्लास टेंथ है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट से आपने पास किया है वो यहाँ पर आपको ड्रॉप डाउन में सिलेक्ट करना है। उसके बाद क्लास ट्वेल्थ या फिर डिप्लोमा आपने कौन से डिस्ट्रिक्ट से किया है, मतलब कौन से जिले से किया है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना रहेगा। ओके, ड्रॉप डाउन के अंदर। उसके बाद तालुका कौन सा हुआ था वो भी आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है क्लास ट्वेल्थ का आपका, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ आपने जिस तालुका से दिया था, जिस तालुका से आप क्लास ट्वेल्थ पास आउट हो या फिर डिप्लोमा किया है, डिप्लोमा या फिर ट्वेल्थ, वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। ऑटोमेटिकली जो यूनिवर्सिटी है वो यहाँ पर आपकी फेच हो जाएगी। ये तीन डिटेल्स है ना, वो तीन डिटेल्स डालने के बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पर आपकी यूनिवर्सिटी आपको शो हो जाएगी। तो यहाँ पर मुंबई यूनिवर्सिटी शो हो रही है। ओके, आपकी अलग अलग हो सकती है। उसके बाद यहाँ पर आपको आपकी जो कैटेगरी है वो सिलेक्ट करनी है। तो कैटेगरी डिटेल्स हम आप फिलअप करते हैं। सो कैटेगरी डिटेल्स फिलअप करते समय यहाँ पर आपको पहले आपको सिलेक्ट क्या करना है, select category which you belong, आपला प्रवर्ग निवडा, कौन से कैटेगरी में आप बिलोंग करते हो, ओपन, ईडब्ल्यूएस, ठीक है, S C, N T, OBC, वो आपको सिलेक्ट करना है। तो सपोज अगर मैंने यहाँ पर ओबीसी को सिलेक्ट किया, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, आपका अलग अलग कैटेगरी आ सकता है, उसके अकॉर्डिंग आप आपकी कैटेगरी सिलेक्ट करो। तो यहाँ पर ऑप्शन आता है आपल्या जातीचे नाव निवडा, मीन्स ओबीसी के अंदर भी अलग अलग जो सब कैटेगरीज है वो आती है, तो उसके अकॉर्डिंग आपकी ओबीसी के अंदर कौन सी कैटेगरी है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करनी है। ड्रॉप डाउन में आपको मिल जाएगी ओबीसी के अंदर सब कैटेगरी कौन सी है वो। उसके बाद आपको यहाँ पर पूछेगा आपके पास कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट है क्या, मैंने बताया था कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट निकाल के रखो, ठीक है, अगर है तो अवेलेबल करो, नहीं है तो नॉट अवेलेबल करो। और अगर आपने सर्टिफिकेट बनवाने के लिए डाला है, मतलब आपने अप्लाई किया है, तो आपको वो अप्लाई करने के बाद एक टोकन मिला होगा, एक रिसिप्ट मिला होगा। तो आपने अगर अप्लाई किया है सर्टिफिकेट के लिए तो यहाँ पर सिंपली थर्ड ऑप्शन आपके लिए होता है अप्लाइड बट नॉट रिसीव्ड, उसके ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। बट उसके बाद आपको जो आपका रिसिप्ट है उसका जो टोकन आपको जो दिया जाता है उसका जो नंबर है वो यहाँ पर आपको फिलअप करना रहेगा और वो भी आपको अपलोड करना रहेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मैंने अवेलेबल किया है। उसके बाद आपको यहाँ पर पूछा है नॉन क्रीमिलियर सर्टिफिकेट आपके पास है क्या, अगर होगा तो अवेलेबल है तो अवेलेबल करो, नहीं है नॉट अवेलेबल करो। एंड अगर अप्लाई किया है और अभी तक रिसीव नहीं हुआ है तो अप्लाइड बट नॉट रिसीव्ड के ऊपर क्लिक करो। वो सब होने के बाद simply save and proceed next, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको स्पेशल रिजर्वेशन डिटेल जो होंगी वो एंटर करने हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देख सकते हो पीडब्ल्यूडी पर्सन विद डिसेबिलिटी, अगर आप डिफेंस में हो, आपके पेरेंट्स डिफेंस में हैं तो उसके बेनिफिट आप यहाँ पर ले सकते हो। या फिर आप TFWS tuition fee waiver scheme जो होती है जिसमें आपकी हंड्रेड परसेंट ट्यूशन फी माफ होती है, उसके लिए भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। कैसे करना है वो यहाँ पर आप देखते हैं, ठीक है। So first person with disability, जर तुम्ही अपंग व्यक्ती असाल तर एप्लीकेबल असाल तर येस वर सिलेक्ट करा। वो आप अगर आप एप्लीकेबल हो तो येस के ऊपर सिलेक्ट करना है, ठीक है। डिसेबिलिटी अगर आपको है तो यहाँ पर एस के ऊपर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा और आपको आपके पास डॉक्यूमेंट भी होना चाहिए, ठीक है, तभी आप येस के ऊपर अवेलेबल के ऊपर सिलेक्ट करो। ओके, नेक्स्ट है is parent a defence. So आपके जो पेरेंट है वो डिफेंस में है क्या, वो यहाँ पर पूछा है। अगर होंगे तो अवेलेबल करो, येस करो, एंड उसकी जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे वो यहाँ पर आपको सबमिट करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर मैंने नॉट एप्लीकेबल लिखा है और ऊपर भी मैंने नॉट एप्लीकेबल लिखा है। उसके बाद फैमिली एनुअल इनकम ऑटोमेटिकली यहाँ पर फेच हो जाएगा क्योंकि हमने वो स्टार्टिंग में डाला था। ओके, उसके बाद यहाँ पर आपको पूछा है do you want to apply for TFWS tuition fee waiver scheme. ये जो टीएफडब्ल्यूएस स्कीम होती है ना उसके अंदर आपकी हंड्रेड परसेंट ट्यूशन फी माफ होती है। सो, यहाँ से आपको यस सिलेक्ट करना है। अगर आपका एनुअल इनकम आठ लाख से कम है तभी आप टीएफडब्ल्यूएस स्कीम का जो है वो बेनिफिट ले सकते हो। ओके, और याद रखना उसके कट ऑफ हाई जाते हैं। नेक्स्ट आपको पूछा है कि तुम्ही अनाथ आहात का, ओके, ऑर्फन हो क्या आप, अगर ऑर्फन होंगे तो यस के ऊपर सिलेक्ट करना, नहीं तो नो के ऊपर सिलेक्ट करो। देन यहाँ पर आपको पूछा है do you belong to minority candidate type, आप माइनॉरिटी कैंडिडेट में बिलोंग करते हो क्या, अगर करते होंगे तो यस के ऊपर सिलेक्ट करो, नहीं तो नो। ये सब होने के बाद सिंपली आपको सेव एंड प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने क्वालिफिकेशन डिटेल्स डालने का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्लास टेंथ की डिटेल्स डालने हैं, SSC equivalent details, class tenth की डिटेल्स डालने हैं। क्लास टेंथ कौन सा था, क्लास टेंथ का बोर्ड कौन सा था, यहाँ पर मैंने महाराष्ट्र बोर्ड सिलेक्ट किया है। उसके बाद उसे ईयर में आपने क्लास टेंथ पास किया था वो यहाँ पर आपको ड्रॉप डाउन में सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको एसएससी सीट नंबर, आपका क्लास टेंथ का जो बोर्ड का सीट नंबर था वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। वो करने के बाद आपको जो भी डिटेल्स होंगे वो सारे यहाँ पर फिलअप करने रहेंगे। आपको क्लास टेंथ में मैथ्स में कितने मिले थे, कितने में से मिले थे, टोटल परसेंटेज ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएंगे। साइंस में कितने मिले थे, आउट ऑफ हंड्रेड कितने मिले थे, उसके बाद इंग्लिश में आउट ऑफ हंड्रेड कितने मिले थे और एग्रीगेट कितने टोटल मिले थे पाँच सौ में से, जो भी होगा आपका वो यहाँ पर आपको एंटर करना रहेगा, ठीक है। एंड उसके बाद क्लास ट्वेल्थ के जो डिटेल्स होंगे वो सेम आपको यहाँ पर एंटर करने हैं, ठीक है। सो क्लास ट्वेल्थ के भी डिटेल्स आपको एंटर करने होंगे। एचएससी आपका बोर्ड यहाँ पर सिलेक्ट करना रहेगा। उसके बाद आपने क्लास ट्वेल्थ कहाँ से दिया था, बारहवीं परीक्षा मंडळाचे स्थान, सो यहाँ पर इंडिया या फिर अब्रॉड। थोड़े स्टूडेंट्स होते हैं जो अब्रॉड जाके क्लास ट्वेल्थ देते हैं, सो इंडिया से सिलेक्ट, इंडिया से किया होगा तो यहाँ पर इंडिया सिलेक्ट करो। उसके बाद आपका बोर्ड कौन सा था, क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड कौन सा था, सीबीएसई था, आईसीएसई था या फिर अपना एचएससी ट्वेल्थ महाराष्ट्र बोर्ड था। अगर महाराष्ट्र बोर्ड था तो simply Maharashtra state board of secondary and higher secondary education Pune को सिलेक्ट करो। उसके बाद यहाँ पर आपने क्लास ट्वेल्थ जो है वो कब पास किया था, यहाँ पर आपको ट्वेंटी फोर आपने किया होगा, राइट। अगर आप ड्रॉपर होंगे तो ट्वेंटी थ्री पास आउट किया होगा। सो 2024 आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है अगर आपने इस साल बोर्ड क्लास ट्वेल्थ का पास किया है। उसके बाद क्लास ट्वेल्थ का आपका सीट नंबर जो है वो यहाँ पर डालना है, एचएससी सीट नंबर ये एंटर करना है। उसके बाद आपके मदर का नेम, आपके मार्कशीट के ऊपर आपके मदर का नेम होता है, एचएससी की जो मार्कशीट है ना आपकी क्लास ट्वेल्थ की, उसके ऊपर आपके मदर का नेम होता है। जैसा मदर का नेम है एज it is आपको यहाँ पर एंटर करना है कैपिटल लेटर्स में, ठीक है। उसके बाद उमेदवाराचे बारावीच्या गुणपत्रिकेप्रमाणे नाव, सो क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट के ऊपर जैसा आपका नाम है ना, जैसा नाम है वैसा एज it is नाम आपको यहाँ पर एंटर करना है। वो करने के बाद simply get HSC data, get HSC data के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली आपके जो मार्क्स है वो फिलअप हो जाएंगे, ऑटोमेटिकली सारे मार्क्स यहाँ पर आ जाएंगे कि आपको फिजिक्स में कितने थे, आपको मैथ्स में कितने थे, आपको यहाँ पर केमिस्ट्री में कितने थे, सारे मार्क्स ऑटोमेटिकली आ जाएंगे, ठीक है। वो आने के बाद यहाँ पर सेव एंड प्रोसीड इस बटन के ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट यहाँ पर आपका ओपन हो जाएगा कि आपने 2024 का पेपर दिया है क्या जेई का। अगर दिया होगा तो सिंपली एस के ऊपर सिलेक्ट करो, नहीं दिया है तो नो के ऊपर सिलेक्ट करो and again save and proceed के ऊपर आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। सेव एंड प्रोसीड के ऊपर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर सिर्फ दो स्टेप्स बचे हैं। यहाँ पर आप देख रहे हो ना, upload document and पेमेंट फी का, ठीक है, पे एप्लीकेशन फी का प्रोसेस बचा है। तो सिंपली छायाचित्र मीन्स आपका फोटो, पासपोर्ट साइज फोटो आपको अपलोड करना है एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करनी है। सिंपल प्रोसेस है। यहाँ पर जो आपको दिख रहा है ना, select upload document type, so यहाँ पर आपको ड्रॉप डाउन में सिलेक्ट करना है छायाचित्र मीन्स फोटो सिलेक्ट करना है, फोटोग्राफ सिलेक्ट करना है। जैसे ही सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पर आपको ओपन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपका कंप्यूटर का जो डेटा है वो आपके सामने आ जाएगा। Then जो फोटो होगा वो उसको सिलेक्ट करना रहेगा एंड सिलेक्ट करने के बाद ये फोटो आपके सामने आ जाएगा। ये मैंने डमी फोटो लिया है, ठीक है, so just ignore that. And उसके बाद यहाँ पर अपलोड का जो ऑप्शन है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करोगे वो अपलोड हो जाएगा। एंड सेम विथ सिग्नेचर, यहाँ पर सिग्नेचर का ऑप्शन ड्रॉप डाउन में सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद ओपन का ऑप्शन सिलेक्ट करना है, ओपन करना है उसको, then उसको सिलेक्ट करना है सिग्नेचर को एंड अपलोड करना है। जैसे मैंने यहाँ पर बता दिया ना, ओपन करो, देन सिलेक्ट करो एंड उसके बाद यहाँ पर अपलोड करो, ठीक है। सेम यहाँ पर सिग्नेचर एंड फोटो के लिए करना होगा and simply save and proceed इस बटन के ऊपर आपको क्लिक करके प्रोसीड होना है। वो होने के बाद यहाँ पर आपको सारे डॉक्यूमेंट्स आपको डालने पड़ेंगे। कौन से सारे डॉक्यूमेंट्स? जो जो रिक्वायर्ड होंगे, जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है, कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट हो, कास्ट सर्टिफिकेट हो, नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट हो, इनकम सर्टिफिकेट हो, ओके, क्लास टेंथ का मार्कशीट हो, क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट हो, जो भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होंगे वो यहाँ पर सारे एंटर करने पड़ेंगे। MHT-CET 2024 का आपका स्कोर कार्ड हो, सारे डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर एंटर करने हैं। ओके, कैसे करने हैं मैंने बता दिया। सिंपली अपलोड के इस बटन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपका लैपटॉप का जो कंप्यूटर, लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में जो फाइल्स है वो ओपन हो जाएंगे। डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करो एंड वहां पर जो अपलोड का ऑप्शन आता है उसके ऊपर क्लिक करो, सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाएंगे। स्टेप बाय स्टेप सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है, ठीक है। वो सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड होने के बाद तो यहाँ पर मैंने बता भी दिया है, देखो कैसे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। ओपन करना है, ओपन करने के बाद डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना है तो डॉक्यूमेंट आपके स्क्रीन के ऊपर ऐसे ओपन हो जाएगा। एंड वो होने के बाद सिंपली अपलोड का जो ऑप्शन है ना उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएगा। ऐसे करके सारे डॉक्यूमेंट्स आप पर आप देख सकते हो अपलोड करने हैं। सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद सिंपली आपको ये इंस्ट्रक्शंस रीड करने हैं, सारे इंस्ट्रक्शंस को रीड करो and simply save and proceed next इस बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। उसके ऊपर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको फी पे करने का ऑप्शन आएगा, पे एप्लीकेशन फी। बट मैंने आपको बता दिया, अगर आपने MHT-CET दिया है और MHT-CET के टाइम पर आपने फी पे की है एग्जाम देने के लिए, तो यहाँ पर आपको एक रुपये भी फी पे करने की जरूरत नहीं है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑनलाइन एप्लीकेबल फी जीरो रुपीज है, एक भी रुपये हमको पे नहीं करना है। क्यों? क्योंकि हमने ऑलरेडी CET के लिए जो है वो फी पे की थी, ठीक है। अगर आपने CET का एग्जाम नहीं दिया है तो आपको एप्लीकेशन फी पे करनी पड़ेगी, आ, सिर्फ JEE का एग्जाम दिया होगा तो। सो सिंपली यहाँ पर आपको सेव एंड प्रोसीड इस बटन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका जो फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। अभी सारा फॉर्म फिल करके कंप्लीट हुआ है, बट अभी तक हमने सबमिट नहीं किया है। अब आपको जो भी सारा फॉर्म आपके सामने ओपन हुआ है सारा फॉर्म चेक करो, पूरा फॉर्म को आपको चेक करना है, ठीक है। सारा फॉर्म चेक करने के बाद ही यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहा है ना, submit application form for e scrutiny, इसके ऊपर क्लिक करना है। कब? जब सारा फॉर्म चेक करने के बाद। एंड सपोज फॉर्म चेक करते समय अगर आपको लगा कि यहाँ पर कोई मिस्टेक हुआ हो, कैटेगरी में मिस्टेक हुआ हो, मम्मी के नाम में मिस्टेक हुआ हो, या फिर पापा के नाम में मिस्टेक हुआ हो, या फिर आपके खुद के नाम में मिस्टेक हुआ हो, कोई भी मिस्टेक हुआ है, अभी आप उसमें चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जाके जो भी फॉर्म होगा उसमें आप चेंज कर सकते हो, बट एक बार फॉर्म सबमिट किया उसके बाद फॉर्म में चेंज नहीं कर सकते। तो पूरा फॉर्म सही से चेक करना एंड चेक करने के बाद ही फाइनली यहाँ पर आपको सबमिट करना है application form for e scrutiny, ठीक है। सो ई वेरिफिकेशन के लिए फॉर्म सबमिट करना होगा। सो जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो है वो पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा, जो मैंने आपको बता दिया पासवर्ड आपको एंटर करना है जो आपने क्रिएट किया था। वो पासवर्ड डालने के बाद वेरीफाई पासवर्ड के ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। वो करने के बाद अगेन ओटीपी आएगा, तो बहुत स्टेप्स है, राइट। सो उसके ऊपर ओटीपी आएगा, जो मोबाइल नंबर आपने डाला है उसके ऊपर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर आपको एंटर करना पड़ेगा and verify OTP for submit application form. Application form submit करने से पहले दो दो स्टेप्स है, एक पासवर्ड डालने का और दूसरा है ओटीपी डालने का। तो दो स्टेप्स कंप्लीट होने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा, ठीक है। एंड एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के बाद यहाँ पर ऊपर जो ऑप्शन आ रहा है ना प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म, इसके ऊपर आप जब क्लिक करोगे तो एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट है, जो पीडीएफ है, वो आपका डाउनलोड हो जाएगा। एंड पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद उसका आपको एक कॉपी निकाल के रखना है, कलर प्रिंट निकालो या फिर ब्लैक एंड व्हाइट, मेरा सजेशन रहेगा कलर प्रिंट निकाल के रखो। एंड वो होने के बाद सक्सेसफुली आपका जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होता है। होप सो कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, चैनल के ऊपर नए चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि पूरा एडमिशन का प्रोसेस इस चैनल के ऊपर आपको मिलने वाला है। सारे अपडेट्स भी आपको इस चैनल के ऊपर मिलने वाला है। प्लस हम कोडिंग लेक्चर्स भी इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के लिए absolutely free of cost provide करने वाले हैं, तो सब्सक्राइब करोगे तभी सारे वीडियोस के बेनिफिट मिल रहे होंगे, ठीक है। सो, इस वीडियो में इतना ही गाइस। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, चैनल के ऊपर नए चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।